Hi guys, this is Babeeta and welcome back to my channel The Divine Light of Tarot. Guys, आज का जो वीडियो है उसका टॉपिक आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा कि हम किस टॉपिक को लेकर आज रीडिंग कर रहे हैं। तो आज का जो टॉपिक है वो ये है कि लोगों की सोच आपको लेकर पहले क्या थी और अब क्या है, ये हम इस रीडिंग के थ्रू देखने वाले हैं। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। और अगर आप personal reading चाहते हैं तो WhatsApp नंबर ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ, आप वहां से मुझे मैसेज कर सकते हैं। आपकी, आपको लेकर लोगों की सोच पहले क्या थी, जो पहला कार्ड आया है वो आया है केयरिंग कनेक्शन। लोगों की सोच आपको लेकर पहले क्या थी, तो कार्ड पलटे हैं। यहाँ पर है मैजिशियन एंड the mirror, एक कार्ड और है यहाँ पर the garden and the gate. लोगों की सोच आपको लेकर पहले क्या थी और अब क्या है। Hostilities, door to spirit, angel of love, attachment, the world, second chakra archangel, Ariel, angel of balance, yin and yang. And bottom of the deck जो आ रहा है वुमेन होल्डिंग अ हार्ट। कुछ कार्ड्स और हम लेंगे। आज मैं जो है टैरो को यूज़ नहीं कर रही, आज मैं सिर्फ और सिर्फ ओरेकल कार्ड्स यूज़ कर रही हूँ। लोगों की सोच आपको लेकर पहले क्या थी और अब क्या है, है ना। Rejoice in celebration, destiny, balance, Movement, choices and decisions. ये जो कार्ड हमने लिए हैं ये पहले की सोच है और अब जो कार्ड ले रहे हैं ये प्रेजेंट की सोच है। Sacral chakra, solitude and bottom of the deck जो आ रहा है ट्रियम्फ। तो यहाँ पर देखिए, अगर मैं ओवरऑल एनर्जी की बात करूँ, और ये जो रीडिंग है ये all signs, all zodiac sign के लिए है। यहाँ पर आज कोई भी विशेष राशि मुझे यहाँ पर दिखाई नहीं दे रही है, है ना, क्योंकि यहाँ पर मैंने कार्ड्स लिए ही नहीं है टैरो से। साथ साथ ओवरऑल एनर्जी, पहले आप अपना हमेशा दिल निकाल के रख देते थे लोगों के सामने, या ये कह सकते हैं कि आप अपने इमोशंस को लोगों को बता देते थे, अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस कर देते थे, है ना। ये पहले का जो थी सोच थी, बट अब जो सोच है आपकी वो चेंज हो गई है। अब आप जीत में विश्वास रखते हो, आप अब बहुत कुछ चीज़ें को हिडन रखते हो, आप एक डिप्लोमेसी जो है चलाते हो अपनी लाइफ में, एक डिप्लोमेसी के हिसाब से चलते हो। पहले क्या थे आप, बहुत ट्रांसपेरेंट ट्रांसपेरेंट थे, बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड थे, लेकिन अब जो है बहुत डिप्लोमेटिक हो गए हो, है ना। डिप्लोमेटिक मीन्स कहाँ आपको क्या बोलना है ये आप समझने लगे हो आप। तो पहले आप जो थे लोगों की परवाह करते थे, लोगों का ध्यान रखते थे, आप सबकी भावनाओं को लेकर चलते थे। आपको ऐसा लगता था किसी को बुरा ना लग जाए, किसी को दुख ना हो जाए, आप बहुत लोगों की परवाह करते थे, है ना। बट अब ऐसा नहीं है। अब जो है सीन जो है बिल्कुल चेंज हो गया, क्योंकि आपने अपने पास्ट जो एक्सपीरियंस आपने अभी पास्ट में जो किए हैं, उस एक्सपीरियंस को देखकर, उन अनुभवों को देखते हुए आपने अपने बिहेवियर में, अपने नेचर में बहुत बदलाव लेकर आप आए हैं। The magician, पहले आप जो थे ये वाली एनर्जी में नहीं थे जो अभी एनर्जी में। अभी जो आपकी एनर्जी है वो मैजिशियन की एनर्जी है। अभी आप इस एनर्जी में हो, पहले आप इस एनर्जी में नहीं थे। पहले आप जो थे बहुत चुप चुप रहना, बहुत सैड रहना, किसी ने कुछ कह दिया तो बहुत जल्दी दिल को लगा लेना। बट अब जो है आप आ, को पता है कि कैसे बातों को बोलना है, कहाँ क्या बोलना है, किस तरीके से बोलना है अपनी चीज़ों को मनवाने के लिए, है ना। यहाँ पर आप मैजिशियन की एनर्जी में आ गए। अब आप सब कुछ जो है मैनिफेस्ट कर सकते हो, क्रिएट कर सकते हो, वो वाली एनर्जी है अभी आपकी। पहले जो थे आप बहुत कह सकते हैं आप इस एनर्जी में नहीं थे। The garden and the gate, अब जो है आपकी एनर्जी वो ये है कि अब आप इस एनर्जी में हो। आपको पता है कि मैं बाहर निकलूंगा, गेट खोलूंगा तो मुझे सब कुछ मिलेगा। पहले जो थे आप इस एनर्जी में नहीं थे। The garden and the gate, आपके पास रास्ता नहीं था, आपके पास पाथ नहीं था, है ना, ये कह सकते हैं। हॉस्टिलिटीज़, पहले लोग आपसे बहुत हॉस्टिलिटीज़ रखते थे, बहुत शत्रुता रखते थे, है ना। बट अब ऐसा नहीं है, उनकी सोच में बदलाव हुआ है, उनकी सोच आपको लेकर बदली है। पहले वो आपको हॉस्टिलिटीज़ इसलिए भी रखते थे, देखिए जब कोई इंसान जीवन में एक फाइनेंशियल स्टेटस जो है बहुत इंसान के जीवन में मायने रखता है। जब किसी इंसान का कोई स्टेटस नहीं होता, कोई वजूद नहीं होता, तो क्या होता है, लोग उससे हॉस्टिलिटीज़ ही रखते हैं मेरे हिसाब से। हॉस्टिलिटीज़ मीन्स एक शत्रुता वाला भाव या विरोधाभास, मतलब विरोधी वाला बिहेवियर करते थे, है ना। क्योंकि लोग जो हैं सिर्फ और सिर्फ चढ़ते सूरज को या ये कह सकते हैं उगते सूरज को ही सलाम करते हैं। तो अब जो है ये स्थिति आपकी नहीं है। हो सकता है लोग आप से पहले आपके बिहेवियर की वजह से आपसे शत्रुता रखते हो, या आपका नेचर पहले ऐसा हो कि जिसकी वजह से लोग आपसे हॉस्टिलिटीज़ रखते हो, एक बैर बैरपन या आपसे विरोध आप आपका करते हो। बट अब जो है आपका नज़रिया, आपकी सोच जो है बदल गई है, आपका जो स्टाइल है वो बदल गया, आपका सोचने का तरीका बदल गया है। डोर टू स्पिरिट, अब जो हो आप इस इस स्पिरिट, इस उसमें हो, एनर्जी में। डोर टू स्पिरिट, आप किसी भी एनर्जी से, किसी भी तरह के इंसान से आप कनेक्ट हो सकते हो। एंजल ऑफ लव, अब आप जो है वो एंजल ऑफ लव बन गए हो, है ना।
तो यहाँ पर आपकी सोच में जो है, लोगों की सोच में जो है आपके लिए बहुत परिवर्तन आया आपके व्यवहार की वजह से, क्योंकि आपने जो है अपने सोचने का जो है तरीका बदला है, अपने सोचने का जो रहने का तरीका, सोच, हर चीज़ आपकी बदली है। यीन एंड यांग, अब आप इस एनर्जी में, पहले आप इस एनर्जी में नहीं थे, आप बहुत बैलेंस्ड नहीं थे। अब आपकी मस्कुलाइन एनर्जी, अब आपकी फेमिनाइन एनर्जी दोनों ही बैलेंस है। पहले आपको पता नहीं था कि हम कैसे किस चीज़ को बैलेंस करें, आप कहाँ अपने इमोशंस दिखाने हैं, कहीं कहाँ नहीं दिखाने, कहाँ आपको गुस्सा दिखाना है, वो चीज़ें आपको नहीं पता थी पहले, अब आपको पता लग गई हैं। एंजल ऑफ बैलेंस बन गए हो आप, एंजल ऑफ लव बन गए हो। Second chakra arch, second chakra archangel Ariel means आपका जो सेक्रल चक्रा था वो पहले भी आपका एक्टिवेट था और अभी भी एक्टिवेट है। सेक्रल चक्रा उनका एक्टिवेट रहता है जिनके रिलेशंस बहुत अच्छे रहते हैं, जिनके जो बहुत क्रिएटिव होते हैं, जो इमोशनली बैलेंस्ड होते हैं, उनका जो है सेकंड चक्रा जो है वो एक्टिवेट रहता है। द वर्ल्ड का कार्ड है। अब आप हर चीज़ जो है हासिल कर सकते हो, आपके अंदर वो मैनिफेस्टेशन पावर है, वो एक कह सकते हैं आपका जो विल पावर है, जो इच्छा शक्ति है, जो एकाग्रता है, वो इस तरह की। द वर्ल्ड का कार्ड, आप जो चाहें वो दुनिया की हर चीज़ आप हासिल कर सकते हो। पहले आप किसी प्रकार के अटैचमेंट में रहते थे, अटैचमेंट से घिरे रहते थे, कि स्टक एनर्जी में रहते थे, आप सैड रहते थे, डिप्रेस्ड रहते थे, बट अब ऐसा नहीं है। अब आप हर स्थिति में सेलिब्रेशन करते हो, हर स्थिति में आप एंजॉय करते हो, है ना। तो लोगों की सोच में आपके लिए जो है यही चेंज आया है। आप अब हर जगह मिक्सअप हो जाते हो, हर सिचुएशन को आप एंजॉय करते हो। डेस्टिनी, डेस्टिनी आपके साथ है अब, है ना, आपके साथ डेस्टिनी है, साथ साथ आप बैलेंस्ड हो। अभी मैंने आपको क्या कहा था, अब आप बहुत बैलेंस्ड हो, बैलेंस्ड एनर्जी में हो। पहले आप इस एनर्जी में नहीं थे, तो लोगों की सोच, आपका, लोगों का व्यवहार भी आपको लेकर बदला है, क्योंकि जब हमारा रहन सहन, जब हमारा तौर तरीका, जब हमारा व्यवहार चेंज होता है तो लोगों की भी सोच हमारे लिए बदलती है। जब वो हमसे मिलते हैं, जब हमारे अंदर कुछ चेंज देखते हैं तो उनकी सोच बदल जाती है definitely. Movement and choices and decision, आपके पास अब मूवमेंट होने लगा है। पहले आप बहुत स्टक एनर्जी में रहते थे, अब आप बहुत एक्टिव रहते हो। साथ साथ आपके पास चॉइसेस हैं, आप किसी भी चीज़ को का निर्णय जो है बहुत अच्छे तरीके से ले सकते हो। आपके फाइव एलिमेंट्स, जितने भी आपके एलिमेंट्स थे वो सारे जो हैं बैलेंस हैं। जो पांच तत्व होते हैं वो आपके बैलेंस्ड हैं, है ना। साथ साथ सैक्रल चक्र आपका अभी भी एक्टिव है, मीन्स बैलेंस्ड है। साथ साथ पहले आप लोगों की कंपनी एंजॉय करते थे, आप लोगों के साथ समय बिताना पसंद करते थे, आप सॉलिट्यूड में रहना पसंद करते हो, आप अकेले रहना पसंद करते हो, मी टाइम स्पेंड करते हो। और वो मी टाइम जो है ना, आप बुक्स पढ़ने में, आप मेडिटेशन करने में जो है व्यतीत करते हो। पहले आपको लोगों की कंपनी अच्छी लगती थी, लोगों का साथ पसंद था। अब आप खुद की कंपनी एंजॉय करते हो, आप खुद को जो है खुद के साथ रहना पसंद करते हो। अगर कोई आपको अकेला भी छोड़ देना तो आप अकेले अपने आप में खुद ही एंजॉय करोगे, वो वाली स्थिति में आ गए हो। तो आप बहुत बैलेंस्ड एनर्जी में हो। आपको अब लोग जो है वो एंजल ऑफ लव मानने लगे। आप लोगों पे हो सकता है पहले इतना कंपेशन, पहले इतना जो काइंडनेस जो आप नहीं दिखाते होगे, आप बहुत काइंड हो गए हो, आप बहुत काइंड हार्टेड हो गए हो, बहुत कंपेशनेट हो गए हो। तो यहाँ पर आपकी जो सोच है वो बदली है समय के अनुसार। तो लोगों का भी नज़रिया जो है, आपको देखने का नज़रिया, आप से व्यवहार करने का या आपसे बात करने का, या ये कह सकते हैं लोगों का जो सोच है वो भी आपके लिए बदली है। तो ये थी रीडिंग। अब हम आपके लिए गाइडेंस देखते हैं कि गाइडेंस आपको क्या आ रही है। तो गाइडेंस के लिए अब मैं लूँगी ओशो ज़ेन के कार्ड। जो ओशो ज़ेन के कार्ड हैं वो टेरो कार्ड तो हैं, 79 डेक का टेरो कार्ड है, बट ये जो कार्ड है वो गाइडेंस के लिए यूज़ की जाती है। तो हम गाइडेंस देखते हैं कि क्या आ रहा है। अंडरस्टैंडिंग, आपको इसी तरह से आप अंडरस्टैंडिंग बना के चलनी है अपनी लाइफ में, है ना। तो यहाँ पर एंजल्स आपको यही गाइडेंस दे रहे हैं कि अंडरस्टैंडिंग, जो अंडरस्टैंडिंग है अभी आपकी सबके साथ, आप इसी तरह की अंडरस्टैंडिंग में रहिए। साथ साथ मैच्योरिटी का कार्ड है, आपको मैच्योर्ड रहना है, मैच्योरिटी आ गई है आपके अंदर और इसी तरह से आप अपनी मैच्योरिटी को बनाए रखिए, आप मैच्योर्ड रहिए। आपको अपने चक्रा पे काम करना है। जब हमारे सातों चक्रा बैलेंस्ड होते हैं, तो जब सातों चक्रा बैलेंस्ड होते हैं तो क्या होता है, हमारी हेल्थ अच्छी रहती है, हमारे फाइनेंसेस अच्छे रहते हैं, हमारा दिमाग, हमारा मन सब कुछ अच्छा रहता है, है ना। तो आपके अंदर मैच्योरिटी भी आती है जब चक्रा बैलेंस्ड होते हैं तो। तो मैच्योरिटी के साथ आपको इसी तरह से रहना है, मैच्योर्ड रहना है और अपनी लाइफ में मैच्योरिटी दिखानी है।
इंटेंसिटी, इसी इंटेंसिटी से जो आप इंटेंसिटी से अभी चल रहे हो, इंटेंसिटी मीन्स फोकस, आपको पता है कि मुझे मेरा लक्ष्य क्या, क्या है, मुझे कहाँ तक पहुँचना है, तो इसी इंटेंसिटी में आपको रहना है। और टोटालिटी है ना, मीन्स जिस भी चीज़ में आप, अ, अपना, अ, ध्यान लगाओ या जिसमें, जिस भी चीज़ में फोकस रहो उसमें आप अपना हंड्रेड परसेंट दो। यहाँ पर एंजल्स आपको ये बता रहे हैं। लेजीनेस, आपको लेजीनेस नहीं दिखानी है। आपको जैसे कभी-कभी हम हो जाता है ना, आराम तलब हो जाते हैं कि अरे अब तो सब कुछ बहुत अच्छा चल रहा है तो चलो अब लेज़ी हो जाते हैं थोड़ा, तो लेज़ी नहीं होना, आपको एक्टिव रहना है। एंजल्स आपको ये गाइडेंस दे रहे हैं। कंप्लीशन, आपको अपने थर्ड आई चक्रा पर काम करना है, थर्ड आई चक्रा को एक्टिव रखना है और जो भी काम करें वो पूरा करें, छोड़े नहीं बीच में। सेलिब्रेशन का फिर से कार्ड आ गया, आपको सेलिब्रेशन करना है, छोटी-छोटी चीज़ों को एंजॉय करते रहना है, छोटी-छोटी खुशियों में ही बड़ी खुशी देखनी है आपको, है ना। एबंडेंस, जब आप इस तरह से रहेंगे तो डेफिनेटली आपकी लाइफ में एबंडेंस रहेगी, डेफिनेटली आपकी लाइफ में सब कुछ आपको मिलेगा, ज्ञान मिलेगा, हर चीज़ मिलेगी, खुशी, हैप्पीनेस, मनी, फाइनेंसेस सब आपके बैलेंस रहेंगे। The source, the source का कार्ड आया है। The source का कार्ड मीन्स आप जो है यहाँ पर आपको सूर्य भगवान को, ये कार्ड देखकर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपको सूर्य भगवान को जो है जल देना चाहिए। सूर्य भगवान को मीन्स उगते हुए सूरज को, जब रेड कलर का सूरज होता है सुबह, जब उस समय जो है आपको स्नान, अ, अपने नित्य कर्म से निर्वृत्त होके आपको जो है सूर्य भगवान को जल देना है तांबे के लोटे में। उसमें थोड़े से अक्षत डालिए, थोड़े से थोड़ा सा पीला, अ, जो है, अ, चंदन डालिए और उससे जो है आप अर्घ दीजिए सूर्य भगवान को, उगते हुए सूरज को। कॉन्शियसनेस, देखिए अभी मैंने आपको पहले ही कहा था, यहाँ पर आपको अपने थर्ड आई चक्रा पर फोकस करना है, आपको अपना थर्ड आई चक्रा एक्टिवेट रखना है। तो थर्ड आई चक्रा हम कैसे एक्टिवेट कर सकते हैं? मेडिटेशन करके, है ना। फूल, फूल की तरह आपको एक प्रेजेंट, अ, में जीना है। आपको ना फ्यूचर की चिंता करनी है, ना पास्ट की चिंता करनी है, किसी भी चीज़ की चिंता आपको नहीं करनी है। आपको जो है फूल की तरह रहना है, ईश्वर पर विश्वास करके जीवन में आगे बढ़ते रहना है। फ्रेंडलीनेस, जिसके भी साथ आप रिलेशनशिप में आए, फ्रेंडलीनेस है ना, आपको स्पिरिचुअली उससे कनेक्टेड रहना है, जिससे भी आप अपना जो है कनेक्शन बढ़ाएं आगे। तो लवर्स, देखिए लवर्स का कार्ड आ गया। आपकी लाइफ में हो सकता है कोई ऐसे सोलमेट हो सकते हैं जो आपको जो है जीवन में आगे बढ़ाएं, है ना। तो उन लोगों के साथ आपको जो है अपना कनेक्शन बिठाना है, उनके साथ आगे बढ़ना। द मास्टर, अपने चक्रा पर बैलेंस रखना आपको। You are the master of your own destiny, है ना। आप जो हो मास्टर हो, आप जो कुछ भी करोगे आप कर सकते हो, आप हर एक चीज़ अपनी लाइफ में मैनिफेस्ट कर सकते हो। एक कार्ड और हम लेंगे यहाँ पर, द आउटसाइडर। जिनके भी साथ आप रिलेशनशिप में आए आप उनको आउटसाइडर ना रखें, आप उनसे घुल मिल जाएं। यहाँ पर आपको यही सलाह देने दे जो है एंजल्स देना चाहते हैं। तो ये थी रीडिंग, ये थी गाइडेंस। आई होप ये रीडिंग गाइडेंस आपको पसंद आए। पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट जरूर कीजिए। Thank you so much for watching my video. Har Har Mahadev, Shri शिवाय नमस्तुभ्यम, ओम साई राम, जय माता दी, राधे राधे।